नीतीश बाबू की राजनीति क्या थी? नीतीश बाबू को तो सबसे पहले अपनी तरफ़ से मांगी, माफ़ी मांगना चाहिए कांग्रेसियों से। माफ़ी मांगे ये? लालू जी माफ़ी मांगे? करेगा, बताइए नीतीश बाबू तमिलनाडु में क्या स्टालिन जी को मदद करेंगे? ममता बनर्जी नीतीश बाबू को बिहार में क्या मदद करेंगी? अपनी डफली अपना राग है। इतने लोग यहाँ बैठे हुए थे, इमरजेंसी में कहाँ थे सब लोग? नीतीश बाबू, लालू जी, ये लोग का क्या है जी? ये लोग की तो पहचान ही क्या रही थी। तो नीतीश बाबू को तो सबसे पहले जो पार्टी का दफ्तर है ना, उसमें से लोहिया जी का, जेपी का, कर्पूरी जी का, अंबेडकर जी का, ये सब की मूर्ति हटा लेनी चाहिए। और वहाँ पर वही भाई नेहरू जी का, श्रीमती इंदिरा गांधी जी का, राजीव गांधी जी का, सोनिया गांधी जी का, राहुल गांधी जी का, सबका फ़ोटो लगाना चाहिए। चिंतित होना स्वाभाविक है ना, क्योंकि इन लोग सबकी दुकान हो गई है बंद। और नीतीश बाबू को आजकल बहुत याद आता है कि इतिहास बदल देंगे। अरे देखिए, अपना चेहरा पहले आईना में देखें।
ना पर भी बैठे है ना।
एगो दफ्तर का नीतीश बाबू नाम बता दे कि बिना पैसा लिए काम होता है, और इससे बड़ा भ्रष्टाचार का नमूना क्या होगा जी।
आखिर mission 2024 का राज क्या है नीतीश कुमार जी का?
देखिए
mission 2024 को लेकर आज बिहार में विपक्षी एकजुटता को लेकर बैठक किया गया, जिसमें देश के अलग अलग राज्यों से कई नेता बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आवास पर बैठक में शामिल होने के लिए पहुँचे। फ़िलहाल इस वक्त हमारे साथ भारत सरकार के पूर्व केंद्रीय मंत्री RCP Singh हैं और इनसे हम बातचीत करेंगे क्योंकि नीतीश कुमार के काफ़ी करीबी रहे थे और उनसे भलीभांति परिचित हैं। सर 2024 mission 2024 को लेकर आज विपक्षी एकजुटता का बैठक नीतीश कुमार जी के आवास पर किया गया, किस रूप में इस बैठक को देख?
देखिए, बैठक किया गया, अब बैठक का फलाफल क्या निकला? यही ना कहा गया कि फिर अगले महीने हम लोग शिमला में बैठक करेंगे। देखिए, बैठक तभी कोई सार्थक होता है, सफल बैठक कहा जाता है, जहां जो आपका एजेंडा है उसकी जानकारी सबको हो, और उस एजेंडा पर क्या संवाद हुआ आपस में और क्या निर्णय हुआ, तभी ना किसी बैठक का मतलब है। आप आए पौने चार घंटा तक बैठक किए, क्या चर्चा किए, मुख्य मुद्दा क्या है? देखिए, जितनी पार्टियां आई उसमें से सिर्फ दो पार्टियां हैं, जो कांग्रेस पार्टी है और जो आम आदमी पार्टी है, उसका एक प्रदेश से ज़्यादा जगहों पर सरकार है। बाकी तो जितने अपने अपने राज्य में हैं, तो वो अपने राज्य में बताएँ ममता बनर्जी जी कांग्रेस को एडजस्ट करेंगी, देखिए, वो क्या करेंगे, सीपीएम साथ में रहता कांग्रेस को साथ नहीं करेंगे। आम आदमी पार्टी, आप देखिए चाहे पंजाब हो, राजस्थान हो, दिल्ली हो, जहाँ भी है, उनका तो सीधा सीधा मुकाबला कांग्रेस से ही है।
या फिर दिल्ली हो,
तो इस तरह का जो आपस में ही कॉन्ट्रडिक्शन है, वहाँ कैसे एक हो सकता है?
कंट्राडिक्शन है।
देखिए, एकता का मतलब अगर आप देखिए, ये लोग बात करते हैं कि पहले बिहार में हुआ, सतहत्तर में हुआ, तो सतहत्तर में चार पार्टियां थी जो एक मिलकर के एक जनता पार्टी बनी थी, एक पार्टी बन गई, एक सिंबल पर चुनाव लोग लड़ा, तब उसका एक जो एकता की झलक होती। यहाँ तो अपनी अलग अलग सबकी अपनी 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 डफली अपना राग है, कोई किसी को क्या मदद करेगा बताइए। नीतीश बाबू तमिलनाडु में क्या स्टालिन जी को मदद करेंगे? ममता बनर्जी नीतीश बाबू को बिहार में क्या मदद करेंगी? तो ये जो देखिए कवायद क्या है, कवायद है कि जो एक तरफ देखिए क्या है, वंशवादी पार्टियां हैं, जितनी पार्टियां उधर देख लीजिए, सिर्फ जनता दल को छोड़ दीजिए, बाकी जितनी पार्टियां हैं सब वंशवादी पार्टियां हैं। सब में क्या है, उनके एक एक पीढ़ी दूसरे पीढ़ी के लोग सब सामने आ रहे हैं।
जो दल बनाते हैं उनके बेटा उसी दल का फिर नेता हो जाते हैं।
बस आप देखिए दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी, ये वंशवादी नहीं है, परिवारवाद नहीं है यहाँ। यहाँ जिसको आप बोलते हैं पूरे के पूरे राष्ट्रवाद है। यहाँ देश के कोने से कोई भी व्यक्ति में अगर क्षमता है तो प्रधानमंत्री का पद पा सकता है, राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद पा सकता है, कोई पद पा सकता है। लेकिन आप बता दीजिए कांग्रेस पार्टी में हो पा रहा है क्या? जितने आपके जो है डीएमके है, आप जरा सोच लीजिए डीएमके का जरा दुखिए जरा, मैंने किसी को कोई इतिहास याद नहीं है। जब 1975 में इमरजेंसी लगाई गई थी जून के महीने में, लोग भूल गए।
जी।
ये जितने लोग यहाँ बैठे हुए थे इमरजेंसी में कहाँ थे सब लोग? सब जेल में थे। और 1975 में जब इमरजेंसी लगी थी तो उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने तमिलनाडु की सरकार, कौन थे उस समय के मुख्यमंत्री? करुणानिधि जी थे, उनकी सरकार को बर्खास्त किया था। और आज देखिए उनके लोग आ रहे हैं, कांग्रेस के साथ बैठ रहे हैं। नीतीश बाबू, लालू जी, ये लोग का क्या है जी? ये लोग की तो पहचान ही क्या रही थी, जो पूरा का पूरा इन्होंने जेपी आंदोलन में हिस्सा लिया था कांग्रेस के खिलाफ। तो नीतीश बाबू को जरा सोचिए, जब ये मुख्यमंत्री बने तो जेपी जो आंदोलन हुआ था उसमें जितने साथी शरीक हुए थे उनको सम्मान करने के लिए, सम्मानित करने के लिए उन्होंने एक आयोग बनाया था। उन लोगों ने, आप जरा सोचिए, लोग जेपी सेनानी अपने कहते, जेपी को जेल में कौन बंद किया?
जेपी की जेल में किडनी किन के समय में खराब हुई? और ये नीतीश बाबू को जाइए दफ्तर में तो क्या बोल देखिएगा, लोहिया जी की मूर्ति लगी हुई। लोहिया जी का क्या था? पूरा का पूरा लोग कहते हैं विचारधारा की लड़ाई है। लोहिया जी का क्या क्या था? वो गैर कांग्रेसवाद के पुरोधा थे। तो नीतीश बाबू को तो सबसे पहले जो पार्टी का दफ्तर है ना, उसमें से लोहिया जी का, जेपी का, कर्पूरी जी का, अंबेडकर जी का, ये सब की मूर्ति हटा लेनी चाहिए। और वहाँ पर वही भाई नेहरू जी का, श्रीमती इंदिरा गांधी जी का, राजीव गांधी जी का, सोनिया गांधी जी का, राहुल गांधी जी का, सबका फ़ोटो लगाना चाहिए।
विपक्षी एकता का संयोजक बताया जा रहा है नीतीश जी को, कहा जा रहा है कि यही संयोजक
अभी तो घोषणा नहीं हुआ भाई। आज संजो अच्छा जरा सुन लीजिए, आप जरा देखिए, बिहार के साथ कितना बड़ा न्याय कर रहे हैं लोग। बिहार की जनता ने नीतीश बाबू को किस बात के लिए जनादेश दिया है कि भाई बिहार में आप विकसित प्रदेश बनाइए। आप क्या कर रहे हैं तीन महीने से और आगे भी क्या करेंगे? और आप क्या है, आप क्या घोषणा किया कि मैं प्रधानमंत्री का उम्मीदवार नहीं हूं। आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष कहते हैं कोई नारा मत लगाओ नीतीश कुमार के प्रधानमंत्री के उम्मीदवारों में। तब बता दीजिए भाई नीतीश बाबू ने जो खर्चा किया, देखिए एक बात मैं बता दूं, बिहार की जनता जानना चाहती है कि भाई आप खुद बोलते हैं कि भाई मैं राजनीति में बड़ा ही सब चीज़ को बड़ा पारदर्शी ढंग से करता हूँ, तो इतने जो नेताएं हैं उनका खर्चा कौन दिया है जी? ये कोई सरकारी बैठक तो थी नहीं, ये शुद्ध रूप से राजनीतिक पार्टियों की बैठक है।
नहीं।
और उसमें एक तो आप सीएम हाउस में बैठक कर रहे हैं, सीएम हाउस का दुरुपयोग कर रहे हैं। जितने नेता लोग आए हैं सब पर कितना खर्चा हुआ है, सिक्योरिटी पर कितना खर्चा हुआ है, ट्रांसपोर्ट पर कितना खर्चा हुआ है, वो कौन देगा जी? बता दें कि कोई सरकारी बैठक थी। तो आप जरा सोचिए कि बिहार को तो मिला कुछ नहीं, नीतीश बाबू को घोषणा हो जाता कि भाई संयोजक बन गए, तो बिहार के कुछ लोगों को लगता उनके समर्थकों के कि संयोजक बन, वो भी नहीं हुआ। तो भाई इतना खर्चा किया बिहार ऐसे प्रदेश का, कितना खर्चा हुआ होगा, जोड़ने का ही इनको, बिहार की जनता जानना चाहेगी।
अच्छा सर, हमारा एक सवाल है, मात्र एक नेता नरेंद्र मोदी के खिलाफ इतनी एकजुटता, इतने लोग चिंतित हो रहे हैं।
हाँ देखिए, चिंतित होना स्वाभाविक है ना, क्योंकि इन लोग सबकी दुकान हो गई है बंद। आप जरा देखिए, आज ही जरा देखिए, ये पटना में मिल रहे हैं और नरेंद्र मोदी जी कहाँ आज हैं? अमेरिका में। जरा सुन लीजिए भाई, किस प्रकार अमेरिका में उनका स्वागत हुआ है। अमेरिका ऐसे नहीं स्वागत करेगा जी, उसको पता है कि भारतवर्ष में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में क्या काम हुआ है। भाई आप जरा सोचिए, बोलते हैं कोई काम ही नहीं हुआ है। भाई सब कोई क्षेत्र बता दें, सब क्षेत्र में काम हुआ है। भाई बताइए ना कि ये भी जान रहे हैं अब कि भाई भारत दुनिया का तीसरा, पांचवा अर्थव्यवस्था है, आगे आने वाले समय में तीसरा हो जाएगा। ये सब उपलब्धि नहीं है। तो भारतवर्ष के बारे में बाहर लोग चर्चा कर रहे हैं और यहाँ कहते हैं कोई काम ही नहीं हुआ। और क्या बता देते हैं कि पूरा का पूरा ढांचा खतरे में। कौन सा ढांचा खतरे में है जी? जिसने ढांचा खत्म किया इमरजेंसी के दौरान, उसके साथ आप गलबहियाँ दे फिर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि खतरा है, लोकतंत्र को खतरा है। और नीतीश बाबू को आजकल बहुत याद आता है कि इतिहास बदल देंगे। अरे नीतीश बाबू, इतिहास क्या बदला जाएगा भारतवर्ष का? भारतवर्ष का इतिहास जरा जानते हैं ना आप भी कि भारतवर्ष का इतिहास में सबसे बड़ा काला अध्याय क्या था, जो 1975 इमरजेंसी लागू किया गया।
इमरजेंसी।
आप जरा बताइए, नीतीश बाबू को तो सबसे पहले अपनी तरफ से मांगी माफी मांगना चाहिए कांग्रेसियों से। माफी मांगे ये लालू जी माफी मांगे कि भाई इमरजेंसी जो लगा था, मिसेज इंदिरा गांधी ने जो इमरजेंसी लगाया था वो सही था। भाई आज आप देखिए किस इतिहास, हाँ भारतवर्ष में इतिहास लिखा रहा है, ये जरा जान लीजिए। ये कोई देश की एजेंसी नहीं, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड कह रहा है। भारत का यंग नहीं है ना, वो कह रहा है कि 9 सालों में देश में गरीबी घटी है और जितने भी जो सबको कहते हैं पुअरेस्ट पुअर हैं, 0.8% से भी नीचे आ गए हैं। आज आप देख रहे हैं जी कि पूरे देश में जब से कोरोना आया है, गरीब आदमी को 5 किलो अनाज मुफ्त में मिल रहा है। आप जरा जान लीजिए, लोग को तो ये सब बर्दाश्त नहीं होता है ना। भारतवर्ष में अब तक ग्यारह लाख इक्कीस हजार लाख टन, ग्यारह लाख इक्कीस हजार टन जो है अनाज का वितरण किया जा चुका है फ्री में।
सर, हमारा इस पे हम आपको रोकना चाहेंगे। इस बार हाल के दिनों में महागठबंधन के लोग सड़कों पर बैठे थे, महंगाई भ्रष्टाचारी कि केंद्र सरकार के रीजन में काफ़ी महंगाई हो गया है, काफ़ी भ्रष्टाचार बढ़ गया है, यानी बेरोजगारी बढ़ गया, उसके लेकर के वो लोग वो लोग धरना पर भी बैठे है ना।
हाँ आइए आइए बताते हैं। देखिए, अरे देखिए अपना चेहरा पहले आईना में देखें। देखिए दिक्कत क्या है ना कि महंगाई के बारे में कुछ अंदाज है ही लोग का। कोरोना के बाद देखिए बात है कि यहाँ वहाँ कोई पढ़ता लिखता तो है नहीं। नीतीश बाबू को कहिए, उनका कार्यकर्ताओं को समझाएं कि अमेरिका में महंगाई कितना परसेंट है, आज इंग्लैंड में कितना महंगाई का परसेंटेज है, बगल के पाकिस्तान में कितना महंगाई के प्रदेश है, बगल में चले जाइए श्रीलंका में कितना महंगाई का प्रतिशत है। अब भारतवर्ष में सबसे कम है जी, 4% के आसपास है। तो बोलने को अब भ्रष्टाचार जरा बता दीजिए जी, 9 साल का कार्यकाल हो गया, क्या हाल है? आज तक एक भी लोग राफेल पर उठाया था मामला, कुछ निकला?
पूरा का पूरा इतना बड़ा समझिए डील हुआ, बहुत सारे यहाँ पर एयरबस करते जाएँगे, कोई निकला। और बिहार में क्या है जी, चले जाइए अब दफ्तर में, एक दफ्तर का नीतीश बाबू नाम बता दे कि बिना पैसा लिए काम होता है। और इससे बड़ा भ्रष्टाचार का नमूना क्या होगा जी, सत्रह सौ करोड़ का पुल किस प्रकार गिर गया। ये लोग बोलता है तो बिहार के लोग हंसते हैं।
लेकिन जो एजेंसी काम कर रही है उस पर जांच भी नहीं होता है, फिर उसी एजेंसी को काम भी दिया जाता
अरे मैं बता रहा हूँ ना, देखिए दिक्कत यही तो मैं बता रहा हूँ ना, चूंकि अठारह साल से नीतीश बाबू जमे हुए हैं ना, तो जितना इस तरह का लोग है वो और मजबूत हो गया है। आप इनके मुंह से ही सब शोभा देता है जी, इनके मुंह से शोभा नहीं देता है। नीतीश बाबू की राजनीति क्या थी, वो दिन भर किसके खिलाफ लड़े, पहले कांग्रेस के खिलाफ, उसके बाद लालू यादव के खिलाफ, अब कहाँ बैठे हुए हैं।
फिर आते
और देखिए इनका कोई सिद्धांत नहीं है, इनकी कोई विचारधारा नहीं है, ये सिर्फ अपने कुर्सी से छिपके रहते हैं और छिपके रहने के लिए काम करते हैं। बता देने कि बिहार में पिछले तीन महीने से कोई काम की बात किए हैं, ये दिन भर विपक्षी एकता, विपक्षी एकता, विपक्षी एकता। मैंने बताया था कि बिहार का इतना संसाधन खर्च कर डाले, बिहार को क्या मिला।
सर हमारा एक लास्ट सवाल है, mission 2024 नीतीश कुमार को आपसे बेहतर कोई नहीं जान सकता है, पीएस से लेकर के आप उनके काफ़ी करीबी रहे हैं, आखिर mission 2024 का राज क्या है नीतीश कुमार जी का?
देखिए उनको पता है कि जमीन खिसक चुकी है, उनके जितने समर्थक लोग थे सब बेहद खफा हैं, आक्रोशित हैं कि भाई नीतीश बाबू को बिहार की जनता ने, मैंने पहले ही बताया, जनादेश दिया था बीजेपी के साथ एनडीए में रह करके काम करने का, और क्या किए हैं तो इनको पता है कि जमीन पर क्या है। तो बिहार का लोग बिहार के बारे में इनसे चर्चा ना करें, इसलिए इस तरह के काम में लगे हैं। और एक बात मैं बता दूं, देखिए इस बात को समझ लीजिए, पहले तो बोल रहे थे सात पार्टियों की सरकार है, मांझी चले गए, अब इनका छह पार्टी बचा है ना, छह पार्टी बचा है, उसमें दो पार्टी है आरजेडी और माले, उसका एक एमपी नहीं भारतवर्ष में है जी, एक एमपी नहीं है।
हम्म, वही एमपी बनाने के लिए तो ये विपक्षी एकता कर रहे हैं।
अरे तो आप सुनिए ना, मैं बता तो रहा हूँ, बता रहे हैं आपको, बताने के बता रहे हैं। तो पहले नीतीश बाबू पहले तय कर लेना कि बिहार में चालीस सीट है, कितना कांग्रेस को देंगे, कितना माले को देंगे, कितना सीपीआई को देंगे, कितना सीपीएम को देंगे, पहले तो यहाँ तय करें। खतरा कहाँ पर चला जान लीजिए, जो जेडीयू है और जो आरजेडी है, दोनों की तासीर नहीं मिलती जी, दोनों को कार्यकर्ता का स्वभाव चरित्र नहीं मिलता है। नीतीश बाबू को पता है कि जब चुनाव में जाएंगे ना, अकेले लड़ेंगे तो मैं फिर बता रहा हूं आपका, आरजेडी में अगर मर्जर इनका नहीं हुआ, अकेले लड़ेंगे, इनका जमानत जब्त होगी वर्क इनके कैंडिडेट का। कारण मैं बता दूं, जमानत बचाने के लिए बिहार में कम से कम दो लाख वोट चाहिए। कहाँ आएगा इनका? कौन देने वाला है वोट इनका? कुछ बचा है जी? ये बार बार जो चर्चा करते थे क्या कहती पिछड़ा समाज का, इनके आसपास से कोई अति पिछड़ा दिखता है? जरा बता दीजिए। आज की बैठक में कौन लोग थे? नीतीश बाबू, उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष और उनका एक महासचिव कौन है? वो सब कोई अति पिछड़ा समाज का है क्या? ये बात करते थे पहले लव कुश समीकरण का, कोई दिखता है क्या? ये बात करते थे महादलित का, कोई दिखता है? इनका भुंजा पार्टी भी चार से अब दो को बच गया। जो मैं पहले बोलता था ना भुंजा पार्टी, उसमें भी जो <laughs> लोग थे वो खिसक चुके हैं। तो देखिए, जब ये लड़ेंगे ना चुनाव 2024 में, तो गलतफहमी में जान ना कोई है यहाँ बिहार में। बिहार में बिल्कुल से गलतफहमी नहीं। किस चीज़ पर वोट मांगने जाएंगे ये? क्या चीज़ पर वोट मांगेंगे बिहार में जाकर के कि हमको प्रधानमंत्री बनवा दीजिए? कितने सीट पर आप लड़िएगा और कहाँ आपको कौन समर्थन देने वाला है? और आरजेडी को लोग भुला गए हैं क्या कि इनका पूरा संघर्ष रहा आरजेडी के खिलाफ, जितने भी चीज़ें हुई उनके खिलाफ। चुनाव के दिन लोग बड़ा होशियार है, आरजेडी का जो वोटर है, समझे ना। नीतीश बाबू के उम्मीदवार को एक वोट नहीं देगा, मैं बता देता हूँ।
तो ये हमारे साथ भारत सरकार के पूर्व केंद्रीय मंत्री RCP Singh हैं, जो वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, और इन्होंने साफ तौर पर कहा कि बिहार में अब नीतीश कुमार का राजनीतिक पृष्ठभूमि लगभग समाप्त हो चुका है। mission 2024 उनका जो है वो टाई टाई फिस हो जाएगा, जैसा कि इन्होंने दावा किया है।